Hello and welcome back. I hope all are you doing well and taking proper care of yourself. So students, आपका फिर से स्वागत है हमारे YouTube channel Padhai With GURU CHELA पर। आज हम स्टार्ट करने जा रहे हैं BA Honours Political Science के Perspectives on International Relations and World History को। जानेंगे क्या इसका Syllabus है, क्या-क्या Concepts आपको स्टडी करनी है इस सब्जेक्ट के अंदर। एंड ये वीडियो जो है ये रिवाइज्ड वीडियो है, रिवाइज्ड सेशन है DU SOL वाले स्टूडेंट्स के लिए, क्योंकि उनके एग्ज़ाम जो हैं वो बहुत ज़्यादा क्लोज हैं। उनके एग्ज़ाम जो हैं वो मार्च में होने की पॉसिबिलिटी है। सो, इस वीडियो के माध्यम से हम Perspectives on International Relations and World History को रिवाइज करेंगे हर एक टॉपिक के साथ। लेकिन सबसे पहले हमें International Relations and World History के Syllabus को अंडरस्टैंड करना भी बहुत ज़्यादा आवश्यक है। सो आप बने रहिए इस वीडियो के साथ एंड आप समझें अपने Syllabus को, अपने टॉपिक्स को। सो, देखिए स्टूडेंट्स, इसके अंदर जो टोटल यूनिट्स हैं वो हैं यूनिट थ्री, ठीक है। आपको थ्री यूनिट्स के अंदर मैनी टॉपिक्स को, मैनी सब टॉपिक्स को कवर करना है, अंडरस्टैंड करना है अपने एग्ज़ाम के लिए। स्टूडेंट्स देखिए, जो I R and World History का जो पेपर है, जो ये सब्जेक्ट है, ये बहुत ज़्यादा स्कोरिंग पेपर है, ठीक है। आइए Syllabus को अंडरस्टैंड करते हैं एंड समझते हैं कि क्या-क्या टॉपिक्स आपको स्टडी करनी है, समझने हैं। सो यूनिट वन की हम बात करें जो कि है स्टडिंग International Relations. इसमें आपको अंतर्राष्ट्रीय संबंध के बारे में पढ़ना है, समझना है। इसके अंदर जो टॉपिक्स हैं बेसिकली वो हैं how do you understand International Relations, level of analysis. देखिए इसमें हम अंतर्राष्ट्रीय संबंध के बारे में पढ़ेंगे, जानेंगे कि अंतर्राष्ट्रीय संबंध के क्या मायने हैं, क्या उसके डिफरेंट Perspectives हैं, साथ ही क्या-क्या लेवल ऑफ एनालिसिस हैं। साथ ही हिस्ट्री ऑफ I R की हिस्ट्री कैसी रही है, I R की, International Relations का कैसे उदय हुआ है, ऐतिहासिक विकास कैसे हुआ है, इन सभी चीज़ों को हम समझेंगे इस यूनिट के अंदर। Emergence of the international state system, जो इंटरनेशनल स्टेट सिस्टम है उसका इमरजेंस कैसे हुआ है, इसको भी इस यूनिट के अंदर हम समझने की कोशिश करेंगे। साथ ही इसमें समझेंगे प्री वेस्टफेलिया क्या है, साथ ही वेस्टफेलिया क्या है, यानी कि जो प्री वेस्टफेलिया से लेके और जो वेस्टफेलिया जो अब नज़र आता है, ठीक है, पोस्ट वेस्टफेलिया तक, वो क्या है, ठीक है, क्या ये ट्रीटी है, क्या ये कुछ और है, समझेंगे हर एक कॉन्सेप्ट को अलग-अलग वीडियो के माध्यम से। तो इस तरह यूनिट वन में आपको कवर करनी है ये चार topics, how do you how do you understand International Relations, levels of analysis, history of I R, emergence of the international state system, pre Westphalia and Westphalia, and at last post Westphalia.
साथ ही स्टूडेंट्स हम इसमें समझने की कोशिश करेंगे कि ये कैसे सेपरेट डिसिप्लिन है एक, ठीक है। पहले माना जाता था कि जो आईआर है एंड जो World History है ये PoliticaScience का ही एक सब्जेक्ट है, लेकिन आगे जब हमने इसकी स्टडी करी, एनालाइज करना स्टार्ट किया तो पता चला कि ये एक PoliticaScience से सेपरेट डिसिप्लिन है, ठीक है। जैसे कि आप अपने सब्जेक्ट के अंदर, आप अपने कोर्स के अंदर, सेमेस्टर के अंदर इसको एक सेपरेट डिसिप्लिन के अंदर पढ़ रहे हैं। देन स्टूडेंट्स यूनिट टू है जिसमें हमें थ्योरेटिकल पर्सपेक्टिव्स के बारे में पढ़ेंगे, यानी कि सिद्धांतिक जो परिप्रेक्ष्य हैं, ठीक है, जो उपागम है उनको हम समझेंगे यूनिट टू के अंदर। सबसे पहले समझेंगे classical realism and neo realism, यानी कि यथार्थवाद और नव यथार्थवाद में क्या डिफरेंस है, क्या इनके मीनिंग्स हैं, क्या इनके डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स हैं, इन सभी को हम टॉपिक एक के अंदर समझने की कोशिश करेंगे, प्रयास करेंगे, जिसके अंदर हम हंस मॉर्गेंथू, केनेथ वॉल्ट्स इत्यादि जो फिलोसफर हैं उनके बारे में स्टडी करेंगे। देन बी टॉपिक है लिबरलिज्म एंड नियो लिबरलिज्म, यानी कि उदारवाद और नव उदारवाद, जानेंगे क्या इनके डिफरेंट पर्सपेक्टिव्स हैं, ठीक है। इसमें हम मेनली जो जोसेफ नाई हैं इत्यादि जो फिलोसफर हैं उनके बारे में स्टडी करेंगे। देन सी है मार्क्सिस्ट अप्रोचेस, इसमें हम बेसिकली मार्क्सवाद के जो उपागम हैं उनके बारे में डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे आपके साथ। देन सेकंड लास्ट है फेमिनिस्ट पर्सपेक्टिव, यानी कि नारीवादी जो उपागम है, जो नारीवाद पर्सपेक्टिव है उसको हम समझने की कोशिश करेंगे कि ये जो थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव्स हैं, classical realism, liberalism and neo liberalism, Marxist approaches, feminist perspectives, इनका क्या महत्व है आईआर के अंदर, इनको हम समझने की, जानने की कोशिश करेंगे। देन लास्ट टॉपिक है यूनिट टू के अंदर Eurocentrism and perspective from the global south, यानी कि देखिए शुरू से ही ये माना जाता रहा है कि जो पूरी दुनिया है, जो पूरी वर्ल्ड है, जो पूरा ग्लोब है, इसको हम एक यूरोप की दृष्टि से देखते आए हैं। लेकिन जो ग्लोबल साउथ है, जो दक्षिण के पर्सपेक्टिव है, वो अपने पारंपरिक जो उनके विचार हैं उनको भी मानने की, मानने की अनुमति देते हैं। वो मानते हैं कि ग्लोबल साउथ का भी होना बहुत ज़रूरी है, सिर्फ यूरोसेंट्रिज्म से ही काम नहीं चलता, ठीक है। यूरोसेंट्रिज्म क्या है कि यूरोप को सेंटर में रखकर जितने अदर कंट्रीज़ हैं, जितने अदर नेशंस हैं, उनको परखा जाता है, उनके देखा जाता है, ठीक है। इसमें माना गया है कि जो यूरोप के जो वेस्टर्न कंट्रीज़ है वो ही सबसे ऊपर हैं, ठीक है। जो अदर कंट्रीज़ हैं उनकी हिस्ट्री उनसे मैच नहीं होती हैं, उनके जो रिलीजन है एंड सो ऑन, इन सभी को हम डिस्कस करेंगे, समझेंगे, चर्चा करेंगे आने वाली वीडियोज़ के अंदर। तो इस प्रकार स्टूडेंट्स आपको यूनिट टू के अंदर थियोरेटिकल पर्सपेक्टिव्स के बारे में पढ़ना है, जिसमें classical realism and neo realism, liberalism and neo liberalism, Marxist approaches, feminist perspectives, Eurocentrism and perspectives from the global south.
Then students last and final unit है यूनिट थ्री, जिसमें हम जो बीसवीं शताब्दी है International Relations के अंदर हम इसको स्टडी करेंगे। क्या ओवरव्यू रहा है ट्वेंटियथ सेंचुरी का, इसको हम जानने और समझने की कोशिश करेंगे। देखिए इसमें सबसे पहला टॉपिक आता है वर्ल्ड वॉर फर्स्ट, जिसमें हम इसके कॉजेज़ एंड कॉन्सिक्वेंसेज यानी कि क्या कारण रहे हैं, ठीक है, एंड क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेज रहे हैं, इसको हम समझेंगे, अंडरस्टैंड करेंगे। Then significance of the Bolshevik revolution, की बोल्शेविक रेवोल्यूशन जो क्रांति हुई थी, ठीक है, उसका क्या सिग्निफिकेंस रहा है, क्या इसका इम्पोर्टेंस रहा है, इसको भी हम डिस्कस करेंगे, चर्चा करेंगे, समझेंगे, ठीक है। देन नेक्स्ट है rise of fascism and Nazism, यानी कि जो फासिज्म है एंड जो नाजिज्म है तो इनका कैसे उदय हुआ, ठीक है, इटली में और फ्रांस में, इनको भी हम समझेंगे एंड जानेंगे कि क्या थी फासिज्म उदय होने की जो पीछे की वजह एंड नाजिज्म उदय होने की क्या वजह थी, ठीक है। देन हम आएँगे वर्ल्ड वॉर सेकंड की ओर, जानेंगे इसके क्या कॉजेज़ रहे हैं, क्या इसके कॉन्सिक्वेंसेज रहे हैं वर्ल्ड वॉर सेकंड के, ठीक है। देन स्टूडेंट्स आता है कोल्ड वार, जो कि आपके एग्जाम के अकॉर्डिंग बहुत बहुत ज़्यादा मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक बन जाता है एंड ये मोस्ट इंपॉर्टेंट टॉपिक के साथ साथ एक व्यापक टॉपिक भी है, ठीक है, बहुत बड़ा बहुत बड़ा टॉपिक भी है जिसको हम मैनी videos के अंदर समझने का प्रयास करेंगे आपके साथ, देखेंगे क्या डिफरेंट फेसेस रहे हैं कोल्ड वॉर के अंदर, ठीक है, क्या वजह रही कोल्ड वार स्टार्ट होने की, कब ये स्टार्ट हुआ एंड सो ऑन, इन सभी के बारे में हम डिस्कस करेंगे एक सेपरेट वीडियो के अंदर। सो लास्ट टॉपिक जो है वो है emergence of the third world, यानी कि जो थर्ड वर्ल्ड जो उदय हुआ है, जो इसका इमरजेंस हुआ है, वो किस प्रकार हुआ है कोल्ड वॉर के बाद, ये भी हम जानने का प्रयास करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। देन सेकंड लास्ट टॉपिक है कोलैप्स ऑफ द यूएसएसआर, कि यूएसएसआर का कैसे कोलैप्स हुआ, कैसे विघटन हुआ, and the end of the cold war, इसी के साथ जो कोल्ड वार था, जो शीत युद्ध था, उसका भी कैसे अंत हुआ, इसको भी हम जानने का प्रयास करेंगे, समझने का प्रयास करेंगे। देन लास्ट टॉपिक जो है यूनिट थर्ड के अंदर वो है post cold war developments and emergence of the other power centres of power, यानी कि देखिए जो पोस्ट कोल्ड वार का जो डेवलपमेंट हुआ है, यानी कि कोल्ड वार के बाद जो डेवलपमेंट्स हुए हैं कंट्रीज़ के अंदर, नेशंस के अंदर, वो क्या है, ठीक है। साथ ही जो इमरजेंस हुई हैं अदर पावर्स की, ठीक है, सेंटर ऑफ पावर्स की, वो क्या है, किस तरह जो न्यू जो न्यू सेंटर्स ऑफ पावर उभर कर आई हैं, सामने इमरजेंस होकर आई हैं, वो क्या है, समझेंगे एक वीडियो के अंदर आपके साथ। सो, इस प्रकार स्टूडेंट्स यूनिट थ्री के अंदर आपको जो ओवरव्यू है ट्वेंटियथ सेंचुरी का वो जानने को मिलेगा, समझने को मिलेगा, जिसमें फर्स्ट ऑफ ऑल हम स्टडी करेंगे वर्ल्ड वॉर फर्स्ट की, then significance of Bolshevik revolution की। देखिए, आपको पता होगा कि यूएसएसआर में सोवियत रूस के अंदर दो तरह की क्रांति हुई थी, एक मेंशेविक, एक बोल्शेविक। जानेंगे क्या थी दोनों क्रांति and so on. Then rise of fascism क्या है, नाजिज्म क्या है, वर्ल्ड वॉर सेकंड के causes and consequences, cold war क्या डिफरेंट फेजेस रहे हैं, इमरजेंस कैसे हुआ है थर्ड वर्ल्ड कंट्रीज़ का, आई मीन जो थर्ड वर्ल्ड है जिसको हम थर्ड वर्ल्ड कहते हैं वो है क्या, इसको भी हम जानने का प्रयास करेंगे। देन कैसे कोलैप्स हुआ, कैसे विघटन हुआ यूएसएसआर का, एंड जो रूस था वो कैसे इसका सामने परिप्रेक्ष्य उभर कर आया, ठीक है। एंड एंड जो कोल्ड वार चल रहा था, शीत युद्ध चल रहा था, वो कैसे ख़त्म हुआ, कैसे वो एंड हुआ। साथ ही जो पोस्ट कोल्ड जो पोस्ट कोल्ड वार डेवलपमेंट्स हुई हैं, जो इमरजेंस हुई है पावर सेंटर्स की, वो क्या हुई हैं, इन सभी को हम जानने का और समझने का प्रयास करेंगे यूनिट थ्री के अंदर। सो, इस प्रकार स्टूडेंट्स फाइनली जो आप unit one, unit two and unit three के साथ I R and world history जो आपका पेपर है, जो आपका सब्जेक्ट है, जो यूनिट्स हैं, जो टॉपिक्स हैं, वो समाप्त होते हैं। देखिए स्टूडेंट्स, अगर हम बुक्स की बात करें जिनको आप स्टडीज़ के लिए ले सकते हैं तो वो है पुष्पेश पंत, तपन बिस्वाल, रुमकी बासु। ये तीनों ही बुक जो है ये इंग्लिश एंड हिंदी मीडियम के जो स्टूडेंट्स हैं दोनों के लिए ही अवेलेबल हैं। आप इनको ऑनलाइन भी बाय कर सकते हैं अमेज़न से, फ्लिपकार्ट से, एंड साथ ही आप जो गूगल बुक्स है, ठीक, ऐप जो है उस पर जाकर आप पढ़ सकते हैं। एंड इसकी जो जो रुमकी बासु है एंड जो पुष्पेश पंत हैं, इनकी तो जो पीडीएफ हैं, जो सॉफ्ट कॉपीज़ हैं वो भी अवेलेबल हैं वेबसाइट्स पर। आप गूगल पर सर्च कीजिए एंड बुक्स को जो पीडीएफ है उनको डाउनलोड कीजिए एंड स्टडी स्टार्ट कीजिए।